दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं कि कैसे हम मशरूम का कल्टीवेशन करते हैं, यानी कि मशरूम के कल्टीवेशन का क्या प्रोसीजर है। तो टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को ध्यान से देखेगा और पूरा देखेगा। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि mushroom are heterotrophic as they lack chlorophyll, यानी कि जो मशरूम है यह एक प्रकार का फंजाई है और हम सभी जानते हैं कि फंजाई में क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। तो इस कारण इनमें जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो हेट्रोट्रॉफिक होता है। और हेट्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी थ्री टाइप्स के होते हैं, पैरासाइट, सेप्रोफाइट और सिम्बियोटिक। तो यदि हम बात करें मशरूम की, तो मशरूम में सेप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है, यानी कि ये डेड मटेरियल से अपने फूड को लेता है। Hence light is not necessary for their growth, इसलिए इनके ग्रोथ के लिए प्रकाश की कोई ज़रूरत नहीं होती। ये अपना भोजन मरे हुए पदार्थों से प्राप्त करते हैं। The three major requirement for their cultivation are, तो इनके कल्टीवेशन यानी कि इनकी खेती के लिए तीन महत्वपूर्ण चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। फर्स्ट है सूटेबल टेम्परेचर, सेकंड है गुड कंपोस्ट और थर्ड है गुड क्वालिटी स्पॉन। तो आइए चलते हैं पहले रिक्वायरमेंट की ओर। तो पहला रिक्वायरमेंट है suitable temperature. The most suitable temperature for the growth of mushroom is between 30 degree centigrade and 37 degree centigrade. तो मशरूम की खेती के लिए जो उपयुक्त टेम्परेचर होता है वो होता है 30 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच। Temperature below 15 degree centigrade and above 45 degree centigrade is detrimental for the growth of the mycelium and fruiting bodies. यदि टेम्परेचर 15 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे होता है या फिर 45 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर होता है तो यह मशरूम के माइसीलियम और उसकी फ्रूटिंग बॉडी के लिए डेट्रीमेंटल यानी कि हानिकारक होता है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि मशरूम की खेती के लिए जो सबसे उपयुक्त या सबसे अच्छा जो टेम्परेचर होता है वह 30 टू 37 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच होता है। In many parts of India such as UP, MP, Punjab, Haryana, Odisha and Maharashtra, the optimum season for the cultivation is from April to September. तो यदि हम बात करें भारत के कई राज्यों जैसे कि यूपी, एमपी, पंजाब, हरियाणा, उड़ीसा और महाराष्ट्र, इन जगहों पर मशरूम की खेती के लिए जो सबसे उपयुक्त सीज़न है वो होता है अप्रैल से सितंबर के बीच। In the plains of West Bengal they are usually grown between March and September. In favourable condition the first crop of mushroom is ready within thirty to forty five days and thus several crop can be taken in growing season. तो वेस्ट बंगाल के जो मैदानी क्षेत्र है वहाँ पर मशरूम की खेती मार्च और सितंबर के बीच की जाती है और जब फेवरेबल कंडीशन होता है यानी कि मशरूम के लिए जब उपयुक्त परिस्थितियाँ होती है तो मशरूम की जो पहली फसल है वो 30 से 45 दिन में ही प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से हम देखें तो इसके एक ग्रोइंग सीज़न में हम इसके कई फसल को प्राप्त कर सकते हैं।
Although
Although light has no effect on the growth of mushroom, the shelf life of mushroom grown in dark is relatively more. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो मशरूम है या जितने भी फंजाई होते हैं वो हेटरोट्रॉफिक होते हैं, तो उनके लिए लाइट कोई विशेष महत्व नहीं रखता। उसी तरह मशरूम की खेती के लिए लाइट की कोई आवश्यकता हमें नहीं पड़ती, हम इन्हें डार्क एरिया में आसानी से उत्पन्न कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं गुड कंपोस्ट यानी कि अच्छे खाद की। तो यहाँ पर आपको बता दें कि मशरूम की खेती के लिए दो तरह के खाद यानी कि कंपोस्ट तैयार किए जा सकते हैं। पहला है नेचुरल, दूसरा है सिंथेटिक। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं नेचुरल कंपोस्ट यानी कि प्राकृतिक खाद की। The natural compost is prepared by mixing wheat और और बार्ली स्ट्रॉ इन हॉर्स डंग। तो प्राकृतिक खाद के लिए घोड़े के गोबर में गेहूँ या जौ के भूसे को मिलाकर प्राकृतिक खाद तैयार किया जाता है। Normally 33 KG straw is mixed with 100 KG of dung. आमतौर पर 33 किलो भूसे के साथ 100 किलो गोबर को मिलाया जाता है। It should be kept in mind that dung of any other animal should not be mixed with horse dung. और यहाँ पर हमें इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि किसी अन्य जानवर के गोबर को घोड़े के गोबर के साथ नहीं मिलाना चाहिए। Stored और rain wet dung is not suitable for compost. तो यहाँ पर हमें एक सावधानी और रखनी होगी कि जो घोड़े का गोबर हम यूज़ कर रहे हैं वो कहीं कई दिनों से इकट्ठा किया ना हो या फिर वह बरसाती गीला गोबर न हो। तो संग्रहित या बरसाती गीला गोबर खाद के लिए उपयुक्त नहीं होता, तो इस बात को भी ध्यान रखना होगा। A metre high heaps of the fresh and wet dung obtained from the stable are made in open air. After 3 to 4 days, when the dung start producing ammonia due to fermentation, it is turned and stacked again. This procedure is repeated 4 to 5 times at the interval of the 5 to 6 days. तो जैसा कि मैंने बताया कि हम संग्रहित या बरसाती गीला गोबर यूज़ नहीं करेंगे। अस्तबल से ताज़ा प्राप्त गीला गोबर लगभग 1 मीटर ऊंचे ढेर के रूप में खुली हवा में छोड़ देते हैं। 3 से 4 दिन के बाद जब किण्वन के कारण गोबर में अमोनिया का उत्पादन शुरू होता है तो इसे फिर से घुमाया जाता है और फिर से ढेर कर दिया जाता है। यह प्रक्रिया 5 से 6 दिनों के अंतराल पर 4 से 5 बार दोहराई जाती है। During this course gypsum is added to the dung. Finally 40 ml Nemagon is spread on the mixture. और इस दौरान जब हम क्या कहते हैं कि गोबर को घुमाते हैं तो इस दौरान गोबर में जिप्सम मिलाते हैं। तो जो जिप्सम मिलाने की मात्रा होती है प्रति टन गोबर में लगभग 25 किलो जिप्सम मिलाया जाता है और अंत में मिश्रण पर 40 एम एल नेमागन को छिड़का जाता है। और इस तरह से हमारा जो नेचुरल कंपोस्ट है यानी कि प्राकृतिक खाद मशरूम के लिए तैयार हो जाता है। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं सिंथेटिक कंपोस्ट की, यानी कि कृत्रिम खाद की। तो सिंथेटिक कंपोस्ट के लिए यहाँ पर नीचे इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें लेनी होंगी। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेना होगा गेहूं का भूसा 300 किलोग्राम, दूसरा है गेहूं का चोकर यानी कि वीट ब्रैन, उसके बाद तीसरे नंबर पर है अमोनियम सल्फेट या फिर यूरिया 4 किलो, फिर उसके बाद हम लेंगे पोटास 1.5 केजी, उसके बाद लेना है जिप्सम 30 केजी और इसके अलावा हमें लेना है कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट 6 केजी। तो जो हम गेहूं का भूसा लेंगे उसके टुकड़े की जो साइज़ होगी वो लगभग होगी 8 से 12 सेंटीमीटर। तो इस गेहूं के भूसे को हम क्या करेंगे कि एक साफ सीमेंट कंक्रीट की ज़मीन पर फैला लेते हैं और इसके बाद इसे हम पानी से अच्छी तरह से गीला कर लेते हैं। फिर इसमें जिप्सम को छोड़कर बाकी सामग्री की आधी मात्रा मिला दी जाती है। तो सभी को मिलाने के बाद जो मिश्रण बनता है उसका लगभग हम 1 मीटर ऊंचा ढेर बनाते हैं और उसके बाद 5 दिन का जब अंतराल होता है तो इस ढेर को हटा दिया जाता है और शेष आधी सामग्री को फिर से अच्छी तरह से मिला लिया जाता है। तो जब हम सारी सामग्री को मिला लेते हैं तो पूरा मिश्रण का फिर से ढेर बना लिया जाता है। यह प्रक्रिया लगभग 6 बार दोहराई जाती है और जब तीसरा और चौथा मोड़ होता है उसी समय हम मिश्रण में जिप्सम को भी मिला लेते हैं। तो जब छठा मोड़ हो जाता है तो छठे मोड़ के बाद अमोनिया की गंध आने पर 2 या 2 से अधिक फेरे तब तक देने चाहिए जब तक कि अमोनिया की गंध गायब न हो जाए। अंतिम मोड़ में मिश्रण में 10 एम एल मैलाथियन, जिसे कि हम 5 लीटर पानी में घोलकर मिलाते हैं। इसके अलावा कीट के प्रकोप से रोकने के लिए प्रति किलो में 1 लीटर लिंटाफ भी मिलाया जाता है और इस प्रकार अंत में जो मिश्रण मिलता है उसमें पर्याप्त मात्रा में नमी होती है। तो इस प्राप्त पूरे मिश्रण को हम 100 सेंटीमीटर लंबे, 50 सेंटीमीटर चौड़े और 15 सेंटीमीटर ऊंचे 20 ट्रे में भर लेते हैं। यानी कि 100 गुणे 50 गुणे 15 सेंटीमीटर के आकार के जो 20 ट्रे होंगे, इन 20 ट्रे में सभी मिक्सचर को भर लिया जाता है। तो आइए चलते हैं mushroom cultivation के तीसरे सबसे बड़े मेजर रिक्वायरमेंट की ओर, जो कि है गुड क्वालिटी स्पॉन। तो स्पॉन होता क्या है पहले मैं आपको बता दूं। स्पॉन का मतलब होता है मशरूम सीड, यानी कि मशरूम के बीज। तो यदि हमें अच्छे गुणवत्ता वाले मशरूम की खेती करनी है तो इसके लिए हमें अच्छी गुणवत्ता वाले स्पॉन की आवश्यकता पड़ेगी। विभिन्न सबस्ट्रेट जिनमें मशरूम पहले से ही उगाए गए थे, इनका उपयोग हम इनोकुलम के रूप में करेंगे। तो यहाँ पर इनोकुलम का मतलब क्या होता है मैं आपको समझा दूँ कि जहाँ पर मशरूम की खेती पहले की गई थी तो कटाई के बाद जो बचे हुए खाद हैं तो उसमें उसके जो स्पॉन होते हैं, यानी कि उसके जो बीज होते हैं पहले से ही रहते हैं, तो उस बीज का उपयोग हम दोबारा मशरूम को उगाने में करते हैं, तो यही कहलाएगा इनोकुलम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा है mostly the compost left after the harvest of mushroom crop is used as inoculum. Sometime small piece of mushroom stipe are used as inoculum. और कभी-कभी हम मशरूम का जो स्टिप होता है, स्टिप क्या होता है आप फिगर में देख सकते हैं, मशरूम का ये वाला भाग कहलाता है स्टिप। तो इसके स्टिप का भी यूज़ हम इनोकुलम के रूप में कर सकते हैं, क्योंकि स्टिप वाले रीजन में आपको फंजाई के माइसिलिया मिल जाएंगे और ये माइसिलिया क्या करते हैं, आगे चल के ग्रो करते हैं और ग्रो करके नए मशरूम का फॉर्मेशन करते हैं। Inoculum of Agaricus is usually prepared by adding grain of wheat, rye और millets to the substrate. तो एगेरिकस का इनोकुलम आमतौर पर सबस्ट्रेट में गेहूं, राई या बाजरा के दोनों को मिलाकर तैयार किया जाता है। तो यदि हम बात करें भारत की, तो भारत में आमतौर पर तीन तरह के मशरूम होते हैं। पहला है एगेरिकस बाइस्पोरस, जिसे हम बटन मशरूम के नाम से जानते हैं। दूसरा है प्लूरोटस, जिसे ढिंगरी के नाम से जाना जाता है। और तीसरा है वोल्वरिएला, जिसे धान पुआल मशरूम के नाम से जाना जाता है। तो भारत में इन तीनों जातियों की खेती की जाती है। तो आइए हम देखते हैं कि कैसे प्लूरोटस साजोर काजू, जिसे हम ढिंगरी कहते हैं, इसकी खेती की प्रक्रिया क्या है। तो सबसे पहला जो प्रोसेस है वो है सबस्ट्रेटम तैयार करना। The substrate prepared from chopped paddy straw, crushed maize cobs, wheat straw, rye straw, pulverised grasses, compost, wooden logs, ETC. तो जो सबस्ट्रेटम है, सबस्ट्रेटम तैयार किया जाता है कटे हुए धान के भूसे, कुचले हुए मक्के के दाने, गेहूं के भूसे, राई के भूसे, सूखे और चूर्णित घास, खाद, लकड़ी के लॉग से तैयार किया जाता है। अब सबस्ट्रेट तैयार करने के बाद अगला स्टेप है मेथड ऑफ कल्टीवेशन, यानी कि मशरूम की खेती की विधि। The substrate is soaked in water in a tank, it is washed with fresh water and the excess of water is allowed to drain. तो जब सबस्ट्रेट तैयार हो जाता है तो हम क्या करते हैं, सबस्ट्रेट को एक टैंक में पानी में भिगोया जाता है, इसे ताज़े पानी से धोया जाता है और जो अतिरिक्त पानी होता है उसे निकाल दिया जाता है। इसके बाद सूखे हुए सबस्ट्रेट को हम क्या करते हैं, one into zero point five into zero point two five metre लकड़ी के ट्रे में भर देते हैं। तो ये जो साइज़ दिया हुआ है इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को दिया गया है। तो जब हम ट्रे में भरते हैं सबस्ट्रेट को तो पहले हम 9 सेंटीमीटर तक ही सबस्ट्रेट को भरते हैं और इसके बाद जो मशरूम का बीज है यानी कि स्पॉन है उसको हम समान रूप से छिड़क देते हैं। और जब हम स्पॉन को अच्छी तरह से छिड़क देते हैं तो फिर से हम दोबारा सबस्ट्रेट को अच्छी तरह से भरते हैं और तब तक भरते हैं जब तक कि अंतिम गहराई 16 से 18 सेंटीमीटर न रह जाए। तो ट्रे में जो सबस्ट्रेट हम भर रहे हैं उसे हम 16 से 18 सेंटीमीटर पहले ही भरना बंद कर देते हैं। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, ट्रे को पॉलीथीन की चादर से ढक देते हैं और इसमें दिन में एक या दो बार पानी छिड़का जाता है। छिड़काव के 10 से 15 दिनों के बाद पूरी सतह पर सफ़ेद कॉटनी ग्रोथ दिखाई देने लगती है। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, पॉलीथीन की जो चादर है उसको हटा देते हैं और सतह को 2 से 2.5 सेंटीमीटर तक मिट्टी की मोटी समान परत भर दिया जाता है, जिसमें एक भाग में रेत, एक भाग बगीचे की मिट्टी तथा एक भाग राल मुक्त धूल होता है। और इस प्रकार ट्रे में पानी का छिड़काव किया जाता है, यानी कि सिंचाई की जाती है। तो मशरूम का पहला जो फ्लश आवरण होता है वो लगभग 10 से 15 दिनों बाद दिखाई देने लगता है। मशरूम का स्वस्थ वृद्धि के लिए तापमान जो होता है वह 25 डिग्री सेंटीग्रेड मेंटेन किया जाता है और जो आर्द्रता होती है वो लगभग 85 से 90 प्रतिशत तक आवश्यक है। तो मशरूम की खेती अर्थात कल्टीवेशन के बाद जो लास्ट स्टेप है वो है हार्वेस्टिंग, यानी कि कटाई। Mushrooms are harvested when the pilus is about 8 to 10 centimetre in diameter. तो आपको बता दें कि मशरूम की कटाई तब की जाती है जब पाइलस लगभग 8 से 10 सेंटीमीटर व्यास का होता है। After harvesting the lower portion of the stalk with a adhering debris is cut with the help of a clean and sharp knife. तो कटाई के बाद डंठल के निचले हिस्से को चिपके हुए मलबे के साथ एक साफ और तेज चाकू की मदद से काट लिया जाता है। Mushroom can be stored in a refrigerator for about a week. It can be dried either in the sun or or in the oven at about 50 to 60 degree centigrade for 8 hour. The dry mushroom are packed and sealed before the marketing them. तो जो कटे हुए मशरूम हैं उन्हें हम रेफ्रिजरेटर में लगभग एक सप्ताह तक संग्रहित कर सकते हैं, या फिर इसे हम धूप में या फिर ओवन में लगभग 55 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड तक सुखा सकते हैं, वो भी 8 घंटे के लिए। सूखे हुए मशरूम को मार्केटिंग के पहले इसे पैक और सील कर दिया जाता है। तो मशरूम का कल्टीवेशन कैसे किया जाता है, शॉर्ट में नीचे आपको फिगर दिखाई देगा, इसमें सभी स्टेप आपको दिखाए गए हैं। तो mushroom cultivation से जुड़ा हमारा आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी इस तरह के वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।